हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी अगर आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल सुबह इसी चैनल के ऊपर एक पावरफुल वीडियो आने वाला है, उसको मिस मत करना, इसीलिए रिमाइंडर सेट करके भी यहाँ पे रख लेना। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो, अभी की जो लेटेस्ट BREAKING NEWS आई है दोस्तों, लिटरली बाजार में मतलब हम कह सकते हैं एक बहुत बड़ा टेंशन था जो कि रिलीज होते हुए देखने को मिल रहा है। इस वीडियो को जरूर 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 देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में इन वीडियोस का भी आप लोगों को दे दिया है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों ये वीडियो थियोरेटिकल होने वाला है। थियोरेटिकल मतलब यहाँ पे आपका फोकस बहुत अच्छा होना चाहिए, प्रेजेंटेशन मतलब ख़राब रहेगा इसके चलते अगर आपका ध्यान इधर उधर भटका ना तो आपको मैं क्या बोल रहा हूँ वो लिंक ही ब्रेक हो जाएगी। सो फोकस अच्छी तरीके से देना, यही चीज़ें बाज़ार में आप लोगों को कोई यहाँ पे पचास हज़ार या फिर कोई एक लाख रुपया लेकर यहाँ पे चीज़ें बताता है, जो कि मैं अभी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे बता रहा हूँ। सो बहुत ही ध्यान से इन चीज़ों को सुनना है एंड अगर हो सके तो अगर आप इसको नोट करोगे तो और भी बेहतर, क्योंकि अगर आप नोट करते हो तो वो चीज़ें आपके दिमाग में छप जाती है। सो ऐसी कौन सी चीज़ है, ऐसी कौन सी दो से तीन से चार ऐसी चीज़ें हैं जो कि अभी आप लोगों ने यहाँ पे करके रखनी है, वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। और जितनी चीज़ें आप नोट करके रखते हो आप उन चीज़ों को एक्चुअल में इंप्लीमेंट करते हो, वरना आपके दिमाग में वो चीज़ें रहेगी ना तो आप उसको इंप्लीमेंट नहीं करोगे। आप बोलोगे अरे ये तो मुझे आता है, छोड़ दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ऐसा बिल्कुल भी यहाँ पे करना नहीं है, बाजार को लाइटली नहीं लेना है। सो दोस्तों कौन सी चीज़ से रिलेटेड यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, देखिए अभी आप सब लोगों को पता है as a fundamental analyst, as a long term investor, हम लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट कौन सा होता है, कंपनी के रिजल्ट। एंड अभी कौन सा रिजल्ट आने वाला है, क्वार्टर टू के रिजल्ट। सो दोस्तों जब भी क्वार्टर टू के रिजल्ट आते हैं तो इन ये कुछ चीज़ें आप लोगों ने प्रिपेयर करके रखनी है जो कि आपको कोई भी नहीं बताएगा। एंड अगर कोई बताएगा तो इसी वीडियो को कॉपी करके आपको बताएगा कि ऐसा ऐसा करके आप रखना, रखना चाहिए, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को बताया ये मैक्सिमम चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस से गेन की है जो कि मैं आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे बता रहा हूँ। सो सबसे पहले बहुत सारे लोगों के सवाल भी रहते हैं, डाउट भी रहते हैं कि सर यहाँ पे अगर मुझे प्रॉफिट बुकिंग करनी है, बहुत ध्यान से सुन लेना, आपका जिस प्रकार का सवाल है उसके हिसाब से मैं जवाब दे रहा हूँ कि सर अगर मुझे यहाँ पे किसी शेयर में प्रॉफिट बुकिंग करनी है तो वो कौन से शेयर में करना चाहिए। मतलब यहाँ पे कोई कोई ऐसे शेयर है जिसमें मुझे चालीस परसेंट है, कोई कोई शेयर है जिसमें मुझे सौ सौ परसेंट के रिटर्न्स है। सो कौन से स्टॉक में मैं रिजल्ट के पहले प्रॉफिट बुकिंग करूँ एंड कौन से स्टॉक में मैं प्रॉफिट बुकिंग ना करूँ। तो दोस्तों देखिए, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, कोई भी कंपनी का बिजनेस अगर अच्छा करेगा तो वो शेयर अच्छा भागता ही रहेगा, प्लस माइनस तो बाजार में यहाँ पे चलता रहता है, बट अगर आप प्रॉफिट बुकिंग ही करना चाहते हो तो एक लॉजिक मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। देखिए, आपको पता है कि Stock Market में दो प्रकार के स्टॉक्स होते हैं। मतलब यहाँ पे मैं अगर आपको बता दूँ, एक कौन सा स्टॉक होता है, एक होता है जो एफ एन ओ में आते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन में आते हैं, एंड एक ऐसे स्टॉक जो कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में नहीं है। एंड इन स्टॉक्स को मतलब आपने लिस्ट, आपकी पोर्टफोलियो की लिस्ट बनाओ एंड उसमें देखो कि आप जो पूछ रहे थे कि मुझे प्रॉफिट बुकिंग करनी है, तो कौन सा स्टॉक ऐसा है जो कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में आता है एंड कौन सा ऐसा स्टॉक है जो कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में नहीं है, वो प्रॉपरली नोट कर लेना। अभी आप बोलोगे इससे क्या फ़र्क पड़ता है, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। देखिए, जो स्टॉक फ्यूचर एंड ऑप्शन में यहाँ पे है, डेरिवेटिव मार्केट में है, उस स्टॉक में आपको एज सच प्रॉफिट बुकिंग करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, प्रॉफिट बुकिंग करने की ज़रूरत नहीं है मतलब इसका अर्थ क्या है कि यहाँ पे ये वाला जो एफ एन ओ वाले जो स्टॉक्स होते हैं ना दोस्तों, वो आपको प्रॉफिट बुक करने का बाजार ड्यूरिंग द मार्केट मौका देगा ही देगा। मौका देगा मतलब चलिए मान लीजिए आपके पास कोई अच्छा शेयर है जो अच्छा कर रहा है एंड जो फ्यूचर एंड ऑप्शन में है, एंड समझ लीजिए कि कोई ख़राब न्यूज़ आ गई तो वो स्टॉक नीचे गिरना शुरू हो जाएगा, आप उसमें एग्जिट ऑर्डर लगा दो, मार्केट ऑर्डर लगा दो एग्जिट का, वो स्टॉक बिकेगा मतलब बिकेगा 110%। वहाँ पे कोई भी सर्किट नहीं लगता है। देखिए, सर्किट लगेगा तो वह वापस रीओपन हो जाता है हॉल्ट लग लग के, बट वो सर्किट कंप्लीटली नहीं लगता है। एंड उसके चलते आप क्या कर सकते हो, अगर स्टॉक में अगर कुछ गड़बड़ी हुई आपको एग्जिट करने का मौका मिलेगा, आप मार्केट ऑर्डर लगा दोगे एफ एन ओ वाले स्टॉक्स में, आपको एग्जिट मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि वो हाईली लिक्विड स्टॉक रहते हैं। पर दोस्तों ऐसे कोई स्टॉक से, जैसे कि मैं आपको बहुत बार बताता हूँ, ये खुद टेक्निक में भी इस्तेमाल करता हूँ कि अगर कोई माइक्रो कैप कंपनी है, ठीक है, एक बहुत ही छोटा कंपनी है, तो ये माइक्रो कैप वाले जो स्टॉक रहते हैं आप सभी लोगों को पता है, ये बहुत ही तेज़ भागते हैं। अगर है मेरे पास ऐसे कोई स्टॉक्स जो कि जिसने मुझे लिटरली शॉर्ट टर्म में 200% के रिटर्न्स दिए हैं। अभी 200% के रिटर्न तो बहुत ही अच्छे हैं। अभी इस कंपनी के रिजल्ट में अगर कुछ गड़बड़ हुई ना, अभी माइक्रो कैप कंपनी मतलब कौन सी छोटी कंपनी जो कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में नहीं होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, एक कंपनी ऐसे है जो कि एफ एन ओ में होते हैं, वो सभी के सभी लार्ज कैप ही होते हैं, सवाल ही नहीं उठता। एंड दूसरे ऐसे कंपनी होते हैं जो अदर देन एफ एन ओ होते हैं, उन कंपनीज में आप डिसीजन ले सकते हो प्रॉफिट बुकिंग का रिजल्ट आने से पहले। क्यों? क्योंकि अगर ये कंपनियां मान लीजिए यहाँ पे गड़बड़ हो गई ना, आपको एग्जिट का मौका नहीं देंगे। यहाँ पे लगातार लोअर सर्किट पाँच परसेंट, दस percent, lower circuit, lower circuit and lower circuit में फिर ए एम ओ ऑर्डर लगाना पड़ता है हम लोगों को, आफ्टर मार्केट ऑर्डर सेल का, वो भी मार्केट के हिसाब से। फिर उसमें एग्जिट मिला तो हम लोगों का लक, एंड अगर नहीं मिला तो फिर हम लोग फंस गए। तो ये जो सवाल आप पूछ रहे थे कि प्रॉफिट बुकिंग कौन से स्टॉक में हम लोगों ने करना चाहिए, तो आप ऐसे स्टॉक्स में यहाँ पे विचार कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया जो एफ एन ओ में है उसका टेंशन मत लीजिए, वहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी इजीली मिल जाएगी। बट जो एफ एन ओ में नहीं है वहाँ पे सर्किट लगातार लगते जाते हैं, एंड वहाँ पे अगर आपको डिसेंट प्रॉफिट हो रहा है एंड अगर आप डर रहे हो कि वो मेरा प्रॉफिट ना चला जाए, तो आप चाहो तो पहले प्रॉफिट बुकिंग करके रख सकते हो, बाद में कंपनी के नंबर अगर अच्छे आ गए फिर वापस उसको खरीद लेना। तो इस प्रकार से आप अपने पोजीशन को भी सेफ रख सकते हो। इन चीज़ों को करके रख लेना, क्योंकि पर्सनली मैं कुछ स्टॉक्स में ये चीज़ें प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करता हूँ। है मेरे पास कुछ ऐसे स्टॉक 200-300% के रिटर्न दिए हैं शॉर्ट टर्म में, एंड वो बहुत ही छोटे कंपनी है, माइक्रो कैप स्मॉल कैप, मुझे उससे कोई एग्जिट नहीं लेना है, बट क्या पता उनके नंबर इतना, मतलब स्टॉक ऐसा भागा है लिटरली, एंड वाकई में उनके नंबर ज़बरदस्त धाकड़ थे, बट इस वक्त भी क्या ऐसे ही नंबर आएंगे पता नहीं। अगर नंबर वाकई में वापस अच्छे आ जाएंगे तो क्या करूंगा मैं, वापस ए एम ऑर्डर लगा के खरीद लूंगा, बट अगर नहीं अच्छा है तो लगातार लोअर सर्किट एंड जो मैंने कमाया वो शायद से मैं गवा भी सकता हूँ। तो ये चीज़ें मैं बहुत बार यहाँ पे क्या करता हूँ, प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते रहता हूँ। अगेन कह रहा हूँ, अगर उसके नंबर अच्छा है तो मैं वापस री एंट्री कर लूँगा, मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मैं अपने आप को सेफ रख के इस प्रकार का खेल खेलता हूँ। सो अगर आपको करना ही है प्रॉफिट बुकिंग, जो लोग सवाल पूछ रहे थे, I guess आपको इस सवाल का जवाब यहाँ पे मिल चुका होगा। सो अगर आप ये नहीं करते हो तो बाद में आपको पछतावा यहाँ पे हो सकता है। ये हो गया पॉइंट नंबर वन। प्रेजेंटेशन खराब है जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, बट काम की चीज़ें यहाँ पे बता रहा हूँ, तो ऐसी चीज़ें आपको किधर और सुनने को नहीं मिलेगी, तो ज़रूर लाइक कर देना इस वीडियो को, आपके लाइक के कारण मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है। अभी आ जाते हैं दोस्तों पॉइंट नंबर टू। जैसे मैंने आपको बताया कि कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट आते ना, कुछ लोग Stock Market को बिल्कुल कैजुअल लेते हैं, ठीक है ना, क्या फ़र्क पड़ता है, क्वार्टर टू भी आएगा, थ्री भी आएगा, फोर भी आएगा, इसके पहले वन भी आया। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना है। मैंने इसके पहले भी आपको बताया है कि आपको एक एक्सेल शीट मेंटेन करके रखनी है। एक्सेल शीट मेंटेन करो या फिर कोई एक डायग्राम बनाओ या फिर पेन और पेपर लेकर बैठ जाओ। तो इसमें भी एक्सेल शीट में तीन चीज़ें करनी है, एक दो तीन। सो वो तीन चीज़ें क्या करनी है, सबसे पहले अपना पोर्टफोलियो रिकॉर्ड करो। आपके पास कितने शेयर्स है, बीस शेयर्स है, पच्चीस शेयर्स है, कितने भी हो सकते हैं। सो अगर आपके पास बीस शेयर्स है, पूरे शेयर्स के नाम लिखो एंड उसके सामने डेट लिखो कि उस कंपनी के नंबर्स कब है। आधे लोगों को पता ही नहीं होता है उनके कंपनी के नंबर्स हो गए, कल नंबर्स है, कोई एक्साइटमेंट नहीं। तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी है दोस्तों। अगर आप Stock Market को वाकई में सीरियसली देखते हो तो जो बड़े-बड़े लोग हैं, कंपनी है, इंस्टीट्यूशन है, वो ये सारी चीज़ें करती है। एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ मैं आप लोगों को। वैसे तो उनके पास बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर रहते हैं, टीम रहती है, बट आपको इतना तो काम करना आना चाहिए कि आपका पोर्टफोलियो में जितने भी शेयर्स है ना, ए बी सी डी जितने भी है, पच्चीस शेयर्स होंगे, तो सबके सामने डेट लिखो कि कब नंबर है। कुछ कंपनी के डेट्स रिलीज हो चुके होंगे, कुछ नहीं हो चुके होंगे, तो वहाँ पे हम लोग कैसे लिखेंगे, तो वो तो ब्लैंक छोड़ दो, बट जब कभी तो आगे जाके अपडेट होगा तब नोट कर लेना। तो ये एक काम आप लोगों ने करना है। ये हो गया आपके पोर्टफोलियो से रिलेटेड काम। अभी सेकंड काम क्या करना है कि ऐसे कंपनी दोस्तों जो कि मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है, बट हमें उसमें इंटरेस्ट है कि हाँ ये कंपनी अच्छा कर रही है, मैं इसके ऊपर फोकस रख रहा हूँ, एंड अगर ये कंपनी अच्छे नंबर दिखाती है तो शायद से मैं उसमें थोड़ा सा क्वांटिटी खरीद के आगे बढ़ सकता हूँ। तो ऐसे कुछ स्टॉक्स आप लोगों ने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखे होंगे कि नहीं, तो उनका भी एक अलग से एक्सेल शीट मेंटेन कर लेना एंड वहाँ पे भी कौन-कौन से स्टॉक्स हैं वो लिख लेना, पाँच दस जितने भी स्टॉक्स हैं उनके नाम लिख लेना एंड उनके भी रिजल्ट के डेट्स कब है वो भी मेंशन कर लेना, क्योंकि आपने ही तो बोला है कि वो कंपनी के नंबर अगर अच्छे आएंगे तो आप छोटा क्वांटिटी खरीद सकते हो। तो ये भी करके आप लोगों ने यहाँ पे रखना होता है। सो ये हो गया एक्सेल शीट का point number two and Excel sheet का पॉइंट नंबर थ्री।
कंट्रोवर्सी वाले स्टॉक्स, कंट्रोवर्सी है या फिर कोई खतरनाक न्यूज़ आई थी उस कंपनी से रिलेटेड, कोई आरोप लगा था ये कंपनी का मैनेजमेंट को हटा दिया है, आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शन डाल दिया है, उस कंपनी से रिलेटेड भी एक अलग से एक्सेल शीट मेंटेन कर लेना। वो तो कंपनी हमारे पोर्टफोलियो में तो नहीं है ना, तो हमें खरीदना है, बट फिर भी ऐसी कंपनी के नंबर्स मज़ेदार हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज के पोल, मतलब जो बोलते हैं ना पोल खुल जाना, वो रिजल्ट में आ जाते हैं। येस बैंक की पोल कब खुली थी? नंबर्स के वक्त रिजल्ट सामने आए, पता चला डेढ़ लाख करोड़ का प्रोविजन ही बुक्स ऑफ अकाउंट से बाहर रखा था। एंड जैसे ही नंबर्स ऑडिटेड नंबर्स क्लियर मतलब सामने आ गए रवनीत गिल के मैनेजमेंट के अंदर, तो पूरी पोल खुल गई। तो यही चीज़ अभी हम लोगों को यहाँ पे समझनी है। ऐसे बहुत सारे कॉन्ट्रोवर्सी वाले स्टॉक्स है जिनके ऊपर आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शन लगाया था, जिनके मैनेजमेंट को निकाला गया था, रिप्लेसमेंट किया गया था, वो स्टॉक्स की भी एक एक्सेल शीट मेंटेन करना एंड उनके भी डेट्स को रिजल्ट कब है वो नोट करके रख लेना एंड उनको स्टडी करना है। हम लोगों ने वहाँ पे कोई एक्शन नहीं लेना है। इसके चलते आपकी जो काबिलियत है बाजार के चलते आपका प्रिपरेशन अच्छा होता है। मेहनत का काम है दोस्तों। आधे लोग तो वीडियो को यहीं पे छोड़कर भाग गए होंगे। अगर आप अभी तक इस वीडियो में बने हो तो जस्ट कमेंट सेक्शन में येस बोल देना, तो मुझे समझ में आता है कि जेन्युइन लिसनर भी कितने हैं, राइट। क्योंकि यही प्रॉब्लम है, आप देख सकते हो इस वीडियो के जो व्यूज़ रहेंगे एक बार देख लेना कि इसके व्यूज़ कितने हैं, दस हज़ार है, बीस हज़ार है, तीस हज़ार है, एंड कितने लोगों ने जस्ट कमेंट सेक्शन में रिप्लाई किए येस करके। परसेंटेज कैलकुलेट करके देख लेना, it's not even one to five percent also. And यही रीज़न है दोस्तों कि क्यों लोग Stock Market में यहाँ पे अच्छा खासा रिटर्न नहीं कमा पाते, क्योंकि वो सीरियसनेस ही नहीं होती है उनमें। आधे लोग छोड़ देंगे बीच में ही वीडियो को, तो ऐसा बिल्कुल भी करना नहीं है। यही चीज़ मैं पचास हज़ार लेके बताऊंगा तो बोलोगे सर क्या ज़बरदस्त बात बता दी, बट यही चीज़ मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे बता रहा हूँ। तो ये मेहनत का काम है, छोटा सा कर लेना, आप ही को इसका फायदा यहाँ पे होने वाला है। सो पहला वाला पॉइंट था वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको तो आप ज़रूर इंप्लीमेंट कर लेना। किसी को पूछना मत, आपको जो डाउट लगता है, जो लोग पूछ रहे थे कि सर मुझे बार बार डाउट लग रहा है ये कंपनी तो मुझे अच्छा रिटर्न दी है, वो चला तो नहीं जाएगा, तो चेक कर लेना वो एफ एन एम ओ है नहीं है, उसके हिसाब से अकॉर्डिंगली जो मैंने अभी आप लोगों को बताया वैसे इंप्लीमेंट कर लेना, आप सेफ भी हो जाओगे। एंड बाद में अगर आप चाहो तो उसको खरीद भी लेना, इतना कौन सा बड़ा पहाड़ टूटने वाला है, बाद में री एंटर कर लोगे तो, राइट। तो ये सारी चीज़ें अभी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताई है। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, थोड़ा सा प्रेजेंटेशन खराब था तो माफ़ी ज़रूर मांगना चाहूँगा, बट यहाँ पे वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर देना। एंड अभी तक वीडियो में टिके भी हो तो जस्ट कमेंट सेक्शन में येस भी करके बोल देना एंड शेयर भी दूसरों के साथ कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे lectures आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।